हेलो फ्रेंज विल्कम बैक तो मैं अदर वीडियो आज मैं हूँ रॉक गार्डन का एंट्रेंस आपको एंट्रेंस के राइड साइड पे आपको टीके टांटर मिल जाएगा और आते ही एक मैनमेड वाटरफॉल दिखेगा आपको यह है टिकेट हम लोग चार जान है तो फोटी पीस पार है उसका एक सो साट रॉपय हो गया तो अभी हम लोग कुछ चार मुजी का असपास आये थे तो यह टिकेट दीगा कि आपको यहां से एंट्री करना है आपको ग्रीनरी के साथ एक वेल मेंटेन अपको गार्डन देखने को मिलेगा यह ग्रीनरी के साथ बढ़के को जैसे स्टोन्स है आप जैसे एंट्री करेंगे आप सामने एक अच्छे से स्टोन्स से कुछ आर्ट वर किया हो देखने को मिलेगा यह एक फिशर मैंन के फैमिली है जो कि अभी जो सी से बड़ा फिश पकड़ के लिए आया है और तू बचलोगे डौगे उसके फैमिली मेंबर से खुश हो गए वैसा इन्होंने दिखाया है वो अच्छे से आर्ट होती है जो चलते हैं कि अंदर के तरफ यहां से आपको एंटरिंस है क्योंकि आंदर इन्होंने और भी अच्छे से इस्टोंस के बहुत सरे आर्ट्स बनाएं यह मैनमेड वाटरफॉल और एक जोटा सा लेक है इस लेक में आपको फीज भी देखने को मिलेगा तो बहुत है अच्छे कलरफूल फीज है इसमें अंदर की तरफ जाते बहुत सारे फैमिली मेंबस आये और बहुत सारे बचलोग भी है तो बेस्ट टाइमिंग टाइम है यहां पर आकर टाइम स्पेंड करनेगा आप देखसेकते हो एक आर्ट वर्क कुछ विलेज का डेली अक्टिविटी यह सब दिकाए यहां पर आने का टाइमिंग है आप मॉर्निंग दस बज़े से लेके विपर को एक बच दलगा सकते हो और शाम के टाइम तीन से लेके साथ बचे दलगा सकते हो अचलोग चलते आ यह पर आज तो वह सारे लोग देखने को मिले हैं यह फिर डिफरेंट ट्राइब्स के लोग है उनके बारे में कुछ ऐसा स्टोंस में से आर्ट करके दिखा है जो कि विलेज का पुरा लाइफ स्टैल है इसमें एक्स्प्लेइन किया है इन्होंने तो बहुत अच्छे से आर्ट वक किया है पुरा नैचरल लग रहा है अगर आओगे तो जरूर विजिट करना कारवर में यह प्लेस मुझे तो बहुत ही अच्छा लगा एक सिटी से थोड़ा सा अलग कुछ तो इन्होंने विलेज के बारे में अच्छे से एक्स्प्लेइन किया है और अच्छे से इन्होंने स्टोंस को इन्स फॉर्म में बनाय उन्होंने एक्स्प्लेइन किया है सब कुछ इसमें आप देख से तो बफलो यह सब उनका बच्चा है और यहां पे एक थोटा सा घर उजे से बनाया है यहां पे उनको पालते हैं सब यह कुछ शिया का कल्चरल डैंस है कुछ सा डैंस है मुझे पता नहीं लेकिन कल्चरल डैंस कुछ तो है यह कुछ गंदा कम्यूनिटी उनके बारे में इन्फॉर्मिशन है जिसे एक ओल्ल यमानी का हाउस है उसके पर ग्रास है उस अब है यह उनका कुछ फोक डैंस कुछ तो है इस गार्डन में आके जुना कल्चर जानना बहुत है इंट्रेस्टिंग था तो अगर आपको भी पसंद आया रहा तो प्लीज लाइक शेर और सब्सक्राइब जरूर करना वीडियो पूरा एंड तलग जरूर देखना आपको बहुत सारे यहां पर आर्ट वक देखने को मि तो आप लोग भी देखके एंज़ोय करो मैं भी देखके एंज़ोय करता हूँ कम्मेंड करके जरूर बताना मुझे कि आपको सबसे ज्यादा कुंसा विलिज के लाइफस्टैल यह आर्ट का यह जो स्टोन्स का बनाए आपको कुंसा पसंद आया यहां पर आप मुझ अच्छे से एक से दो गंटा अच्छे से टाइम स्पेंग कर सकते हूँ वह सारे फोटो से ले सकते हूँ इनके साथ वह सारे मेमरी साब बना सकते हूँ मेरी साबसे तो बेस प्लेस है विजिट करने के लिए मेरी साबसे लाइम झाले कर वहां जे पाले कर दो फारे लिए वह साबसे लीर को कर दो ले आपको कर दो कर दो कि दो प्लेस रहीं वहां प्लेस उता हूँ प्रिष्टा प्रिया करेंगे विस्ट्राइब से देको गषाँ होगा तो लिए प्लिक तो प्लिक्राइब कर से चर्वाइब से चाही करेंगे जिनले करेंगे करेंगे झाल